Hello guys, welcome back to my channel. आगे तुम्हारे भाई की एक और नई video. आज की video बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाली है, तो आप इस video को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना और अपना लव एंड सपोर्ट बनाए रखना, जिससे कि मैं आपके लिए ऐसी अच्छी अच्छी वीडियोज़ लाता रहूँ। तो सीधा आज के हमारे टॉपिक के ऊपर आते हैं। जैसा कि आप सब लोग जानते हैं, मैंने कुछ टाइम पहले अपनी गाड़ी के सेंटर कंसोल को चेंज करवा के इसमें टॉप मॉडल का सेंटर कंसोल फिट करवाया था। जस्ट because इसलिए क्योंकि उस सेंटर कंसोल में हमें इंटीग्रेटेड आर्मरेस्ट देखने के लिए मिल जाता है। उस आर्मरेस्ट से हमारी राइड क्वालिटी में बहुत ही ज़्यादा फ़र्क पड़ता है, एक अच्छा हमें फील आता है, क्योंकि टॉप मॉडल वाली तरह हमारी जो कंपार्टमेंट है, फ्रंट कंपार्टमेंट कुछ डिवाइडेड सा हो जाता है और हम हम अपने आर्म को ईजिली रेस्ट कर पाते हैं उस आर्मरेस्ट के ऊपर। इसीलिए मैंने वो आर्मरेस्ट फिट करवाया था क्योंकि मुझे वो बहुत ज़्यादा पसंद था। अगर आप अभी तक नहीं जानते हो कि किस तरीके से आप भी उस आर्मरेस्ट को फिट करवा सकते हो और क्या-क्या प्रोसीजर वगैरह है, तो आप मेरे चैनल में जाके मेरे आर्मरेस्ट से रिलेटेड जो वीडियोज़ हैं उन्हें चेकआउट कर सकते हैं। तो ऐसे ही मेरे कुछ भाइयों ने मेरी वीडियोस को देख के अपनी गाड़ी में भी आर्मरेस्ट फिट करवाने की कोशिश की थी और कुछ ना कुछ प्रॉब्लम आने की वजह से 110% वो चीज़ें सक्सेसफुल नहीं हो पाई, क्योंकि कुछ ऐसे पार्ट्स हैं, कुछ ऐसी टेक, टेक्निकलिटी तो नहीं, कुछ ऐसे प्रोसीजर्स हैं जो इसमें फॉलो करना बहुत ज़रूरी है और उसको अगर आप फॉलो नहीं करते हो तो आप कहीं ना कहीं बीच में फंस जाओगे और एट the end आप परेशान हो जाओगे। मेरे पास रोज़ ही लगभग मैसेजेस आते हैं कि भाई आपने आर्मरेस्ट कैसे इंस्टॉल करा, हमें बता दीजिए, आर्मरेस्ट कहाँ से ख़रीदा, कहाँ से नहीं ख़रीदा। तो आज इन सब के ही मैं आंसर्स देने के लिए ये video को बना रहा हूँ। तो सबसे पहले अगर मैं बाइंग के बारे में बात करूँ तो मैंने आर्मरेस्ट बूडमो से ख़रीदा था। मुझे खुद उसका पार्ट नंबर वगैरह नहीं पता है क्योंकि मेरा जो फ़ोन है वो चोरी हो गया था, तो इस वजह से जो पार्ट नंबर वगैरह है वो सब मेरे से मिसप्लेस हो गए हैं, इसलिए मैं अभी तक भी किसी भाई को उसका पार्ट नंबर नहीं बता पाया हूँ। मेरा खुद ऑर्डर किसी दोस्त ने प्लेस करा था, जैसे कि मैंने आपको बताया था, शिवम भाई ने मेरा ऑर्डर प्लेस करा था, उन्हीं को जानकारी है कि क्या पार्ट नंबर है क्या नहीं। इस वजह से ही भाई मैं आपको अभी तक अब उसका पार्ट नंबर्स वगैरह शेयर नहीं कर पाया हूँ। बट फिर भी अगर आपको आर्मरेस्ट ख़रीदना है तो आप शोरूम में जाके उनकी वर्कशॉप से डायरेक्ट आप आर्मरेस्ट ऑर्डर कर भी सकते हो और उनसे उसका पार्ट नंबर भी पूछ सकते हो, वो आपकी ज़रूर हेल्प करेंगे। ये होगी बाइंग के बारे में बात। दूसरी बात यार देखो, आप आर्मरेस्ट खरीदते हो, उसे इंस्टॉल करवाते हो, बट इसको इंस्टॉल करवाने की जो सबसे बड़ी प्रॉब्लम है वो ये है कि इसको इंस्टॉल करवाने में कुछ पार्ट्स ऐसे लगते हैं जो अवेलेबल होना बहुत ही ज़्यादा मुश्किल होता है, ठीक। तो उन्हीं पार्ट्स की वजह से आपकी इंस्टॉलेशन बीच में अटक जाएगी। मेरी भी अटक गई थी, जैसा कि मैंने अपनी video में भी शेयर करा था कि मेरी इंस्टॉलेशन बीच में एक टाइम ऐसा आ गया था जब मुझे लगने लगा था कि भाई सारा पैसा मेरा वेस्ट हो चुका है। तो ऐसा आप ना फील करो, तो इसलिए ही आप मेरी वीडियोस पूरी देखना, जिससे मैं आपको बता, बता पाऊँ कि कौन से ऐसे पार्ट हैं जो अवेलेबल अभी तक नहीं है। सीधा गाड़ी के अंदर जाते हैं और आपको एक बार मैं दिखाता हूँ कि कौन से पार्ट के बारे में बात कर रहा हूँ।
तो ये यार सेंटर कंसोल, एक बार मैं सीट पीछे करके दिखा देता हूँ आपको, चाबी हटा देता हूँ यार क्योंकि आवाज़ कर रही है। देखिए ये हमारा सेंटर कंसोल, जहाँ से इसका कलर चेंज हो रखा है, यहाँ से लेके टू द एंड ये एक सिंगल पार्ट में हमें अवेलेबल हो जाता है। ये आपको ईजिली अवेलेबल हो जाएगा, इसमें कोई दिक्कत परेशानी नहीं है। ये अकेला ही तीन पार्ट्स को मिला के बना हुआ है। जो मेजर पार्ट्स आपको बाहर देखेंगे, फर्स्ट पार्ट है इसका ये आर्मरेस्ट, जो कि यहाँ से लेके यहाँ तक है। दूसरा पार्ट है इसका ये हैंड ब्रेक, जो कि हमें चेंज कराना पड़ता है। और तीसरा पार्ट है इसके भाई ये एसी वेंट्स। तीन पार्टों को बना के हमारा एक सेंटर कंसोल ये तैयार होता है। अब मैं पहली प्रॉब्लम के बारे में आपको बता देता हूँ कि जो आर्मरेस्ट है, एक पत्ती पत्ती जैसी चीज़ है, पत्ती ही है बेसिकली, उस पर टाइट होता है। अगर आप देख पाओ तो नट वो नट दिखेगा आपको एक टाइट हुआ हुआ। तो जो इसके अंदर की पत्ती है वो ईजिली अवेलेबल नहीं है, इसलिए ही मेरे कुछ भाई हैं, उन्होंने मुझे इंस्टाग्राम पे डीएम करा था कि भाई मेरा जो आर्मरेस्ट है ना ऐसे ऐसे हिलता है, वो फिट प्रॉपर नहीं है। तो यार जो इसका प्रॉपर माउंट है, अगर जब तक उसमें वो पेस्ट टाइट नहीं होगा तो अच्छे से फिट नहीं हो पाएगा। कुछ मैकेनिक भाई ऐसे भी हैं जिन्होंने ज़बरदस्ती ड्रिल करके या फिर छेद कर कुरा के पेचेस लगा के ज़बरदस्ती चीज़ें टाइट कर दी हैं, बट वो एक प्रॉपर वे नहीं है इसे फिट करने का, वो इन दी एंड हिलता रहेगा, आवाज़ करता रहेगा। मेरा भी आर्मरेस्ट है यार, ये देखो बिल्कुल इंटैक्ट है, कोई हिलने विलने की कोई परेशानी नहीं है, समझ रहे हो। तो वो पार्ट आपके लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और वो अवेलेबल नहीं हो पा रहा है। दूसरे पार्ट के बारे में बात करूं तो वो है हमारा भाई ये हैंड ब्रेक, जो कि हमारी गाड़ी में बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी चीज़ है, जिसके ख़राब होने से हमें बहुत ज़्यादा दिक्कतें फेस करने को मिलती हैं। मैंने इस हैंड ब्रेक को टाइट कराने के लिए बहुत ही ज़्यादा जुगाड़ जुगाड़ करे, बाहर से भी दिखवाया, सब जगह दिखवाया, अंदर भी दिखवाया, बट ये इसका मतलब जुगाड़ भी हो गया, बट प्रॉपर आज तक भी ये वर्किंग नहीं है। दिखा देता हूँ आपको, ये देखो अभी पूरा डाउन है ये, ये देखो इतना ये फ्री है बिल्कुल अभी भी, ठीक है। एक दाना, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, ये यहाँ पे आकर टाइट हुआ है ये पूरा, जब ये ऐसे उठ जाता है। एक्चुअलिटी में इसको यहाँ पे ऐसे टाइट हो जाना चाहिए था, बट यहाँ तक ये बिल्कुल फ्री है, अभी कुछ भी ब्रेक इसमें लग नहीं रहे। रीज़न क्योंकि जो इसमें मैंने जुगाड़ करवाया है वो दो चार बार ब्रेक खींचने के बाद वो ढीला हो जाता है, तो बार बार मुझे इसका ब्रेक टाइट करवाना पड़ता है। तो इसका कोई परमानेंट सोल्यूशन उस टाइम पे नहीं मिला था, बट मुझे अब इसका परमानेंट सोल्यूशन मिल चुका है और मैं इसे बहुत जल्दी अपग्रेड कराने वाला हूँ। दूसरा प्रॉब्लम होगी हमारी ये, और तीसरी प्रॉब्लम क्या है वो तो आप चलो इग्नोर कर भी सकते हो, बट फिर भी आपको बता देता हूँ जो बिगेस्ट प्रॉब्लम आप इसकी कह सकते हो भाई, इसके नीचे जो ढक्कन दिख रहा है आपको, ये ढक्कन कहीं पे भी अवेलेबल नहीं है। आप शोरूम पे चले जाओ, कहीं पे भी चले जाओ, आपको भाई ये ढक्कन, यहाँ पे एक ढक्कन आता है जिसको हटा के हम इसकी एडजस्टिंग करते हैं। अगर आपको नहीं पता चल पा रहा मैं किस पार्ट के बारे में बात कर रहा हूँ, तो जब मैंने अपना आर्मरेस्ट इंस्टॉल करवाया था, मैंने आपको दिखाया था कि वहाँ पे एक होलो स्पेस थी जो कि कवर नहीं हो रखी थी, तो उसको कवर करने के लिए जो पार्ट है, छोटा सा ढक्कन है भाई, वो बिल्कुल भी अवेलेबल नहीं है।
ये तीन प्रॉब्लम्स आपको इंस्टॉलेशन के दौरान बहुत ही ज़्यादा प्रॉब्लम क्रिएट करेंगी और आपके मन में भी आएगा कि भाई मैं आर्मरेस्ट इंस्टॉल ना करवाऊँ। तो आर्मरेस्ट ख़रीदने से पहले, उसे इंस्टॉल करने से पहले इन तीन चीज़ों का भाई ज़रूर आप ध्यान रखना। पहली चीज़ कि वो पत्ती आपके पास होनी चाहिए जिसमें आप वो आर्मरेस्ट टाइट करवाओगे। दूसरी चीज़, इसके हैंड ब्रेक जो है वो ढीले हो जाता है, टाइट नहीं हो पाता है। रीज़न, इसका जो ये आम नया वाला हैंड ब्रेक है वो पीछे की साइड है और नीचा है, और जो सॉरी ऊंचा है, और जो उसका हैंड ब्रेक था वो नीचे था और आगे था, जिसकी वजह से जो पीछे से वायर आ रहे हैं वो लंबे वायर आ रहे हैं, और इसके लिए वायर हमें चाहिए छोटे टॉप मॉडल के। तो इस वजह से वो जो एडजस्टिंग होती है वो फ्री रहती है, कितना भी आप टाइट कर लो वायर्स टाइट नहीं हो पा रहे, जिसकी वजह से ब्रेक नहीं लग पाते हैं। इसका परमानेंट सोल्यूशन आपको आने वाली वीडियो में ज़रूर देखने के लिए मिल जाएगा, बट जब तक के लिए आपको ये इन्फॉर्मेशन मेरे तक पहुंचानी, मेरे को ये इन्फॉर्मेशन आप तक पहुंचानी बहुत ज़्यादा ज़रूरी थी, इसलिए मैं आप तक ये बात पहुंचा रहा हूँ। तीसरी चीज़, वो जो पार्ट है वो बिल्कुल भी अवेलेबल नहीं है, तो वो पार्ट आपको बिल्कुल भी नहीं मिलेगा। अब आप पूछे भाई मैंने कहाँ से लिया है, तो यार मैंने लिया है जहाँ से लिया है, <laughs> ठीक, सबके अपने सोर्सेज होते हैं। मैंने कहीं से मंगवाया है, मैंने बाहर पुणे से मंगवाया पार्ट वो, तो मेरे पास आ गया है। बट मेरे पास आ गया इसका मतलब ये नहीं आपके पास भी आ जाएगा। भाई किसी के जुगाड़ हैं वो मंगा सकता है तो वेल एंड गुड है, आप भी मंगा लो, बट वो चीज़ आपको ईजिली अवेलेबल नहीं मिलेगी। मेरे भी कुछ मैकेनिक दोस्त थे जिन्होंने फिटिंग कराई, उन्होंने पार्ट्स अवेलेबल करवाया, पुणे से वो छोटा सा पार्ट मंगवाया। बताओ, समझ सकते हो आप बात को। देखो ये आर्मरेस्ट लगवाना बहुत अच्छी चीज़ है, मज़ा आता है हर चीज़ में, बट कुछ प्रॉब्लम्स भी हमें इसके साथ देखने के लिए मिलती हैं, इंस्टॉलेशन के बाद में नहीं, इंस्टॉलेशन के दौरान। और आफ्टर मार्केट में अभी तक कोई अच्छा इंस्टॉलर इस चीज़ को लेके उतरा नहीं है मार्केट में, जो 110% कह सके मैं इस आर्मरेस्ट को लगा के आपको दिखाता हूँ, ठीक है। तो यार जो भी कर रहे हो वाइसली करो, मैं नहीं चाहता आप एक रुपये भी खर्च करो और वो पैसा आपका वेस्ट हो जाए, राइट भाई। कोई भी आर्मरेस्ट से रिलेटेड आपकी क्वेरीज वगैरह हैं, आप मेरे को इंस्टाग्राम पे डीएम कर सकते हो, कमेंट कर सकते हो, मैं सबके कमेंट्स के रिप्लाई करता हूँ। रही बात इस आर्मरेस्ट की, तो सेम आर्मरेस्ट tata punch में भी लगेगा, Altroz में भी लगेगा, ठीक है। और कोई भी आपकी क्वेरीज है, फिर से बोल रहा हूँ, आप कमेंट्स कर रही है, मैं कमेंट्स का रिप्लाई करूँगा। तो अगर आप वीडियो आपको अच्छी लग रही है, इन्फॉर्मेटिव लग रही है, आपके फ़ायदे की अगर वीडियो जेन्युइनली है, एक परसेंट भी आपकी मदद हो पाती है इस वीडियो से, तो मेरी इस वीडियो को यार शेयर करना, अपने भाई को लव एंड सपोर्ट बनाए रखना। और रही बात लुक की, तो एक बार लुक बता दो कैसा लग रहा है गाड़ी का। आपको इसमें स्प्लिटर्स भी इंस्टॉल हुए हुए दिख रहे होंगे। स्प्लिटर्स का बताना स्प्लिटर्स कैसे लग रहे हैं, थोड़े से इनकम्प्लीट हैं इसलिए अभी तक इसकी वीडियो नहीं आई है। बहुत जल्द इसकी वीडियो भी चैनल पे आने वाली है, सो स्टे ट्यून्ड। अपने भाई को ऐसी लव एंड सपोर्ट बनाए रखो। कहीं पे वीडियो अच्छी लगी हो, कुछ भी मैं इन्फॉर्मेशन आप तक शेयर कर पाया हूँ, आपकी हेल्प कर पाया हूँ, तो मेरे इस चैनल को शेयर, शेयर करना, सब्सक्राइब करना और अपना लव एंड सपोर्ट बनाए रखना। राम राम मेरे भाइयों।